सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के रिवीजन क्लास। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, काजरी यानी कि central arid zone research institute, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान बोलेंगे इसे हिंदी में, तो आंसर होगा जोधपुर राजस्थान में। किस आईआईटी ने किसान मोबाइल एप्लीकेशन को बनाया? तो आंसर होगा आईआईटी रुड़की ने। आपको याद होगा प्रधानमंत्री किसान योजना जो कि शुरू हुई थी 24 फरवरी 2019 को, कहां से? गोरखपुर यूपी से। यहाँ पे किसान का मतलब होता है कृषक सम्मान निधि योजना। इसमें क्या होता है, साल भर में आ, किसानों को दो दो हजार रुपए करके तीन किस्तों में टोटल छह हजार रुपए दिए जाते हैं। और किसान से याद आएगा, किसान स्टोर को शुरू किया था किसने? अमेजन ने। और किसान मित्र किसे कहते हैं? केंचुए को कहते हैं। और केंचुए की खेती को कहा जाता है वर्मीकल्चर, ये भी याद रखना। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे 21 फरवरी को। इसकी थीम क्या है? Using technology for multilingual learning, changing and opportunities. Hindi में बोलोगे तो बहुभाषी शिक्षा के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग, चुनौतियां और अवसर। अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस, इंटरनेशनल साइन लैंग्वेज डे कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 23 सितंबर को। अच्छा, ज्ञानपीठ पुरस्कार ये कितनी भाषाओं में दिया जाता है? तो याद रखना 23 भाषाओं में दिया जाता है। 22 तो संविधान के 8वीं अनुसूची वाली हो गई और एक अंग्रेजी हो गई, जबकि साहित्य अकादमी पुरस्कार ये 24 भाषाओं में दिया जाता है। इसमें एक और भाषा आप जोड़ लो, राजस्थानी भाषा। विश्व सामाजिक न्याय दिवस, world day of social justice, ये कब मनाते हैं? 20 फरवरी को। और इसकी थीम थी achieving social justice through formal employment. अच्छा मुझे बताओ, सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्री ये कौन है? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार हैं। मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 19 फरवरी को। और क्यों मनाते हैं 19 फरवरी को? क्योंकि 19 फरवरी 2015 को राजस्थान के श्री गंगानगर जिले के सूरतगढ़ में मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना को शुरू किया गया था, जिसकी टैग लाइन क्या है? स्वस्थ धरा खेत हरा। अच्छा, वर्ल्ड सॉइल डे कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 5 दिसंबर को। आप जानते हो 2015 को अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष के रूप में मनाया गया था। 2023 को हम आज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में मनाएंगे। अच्छा, किस मृदा को रेगुर मृदा कहते हैं? काली मिट्टी को। और ये किसकी खेती के लिए सबसे उपयोगी मानी जाती है? कपास की खेती के लिए। चलिए बताइए, जल जीवन मिशन के तहत सोवा हर घर जल वाला जिला कौन सा बन गया? तो आंसर होगा चंबा, हिमाचल प्रदेश का है ये। जल जीवन मिशन ये हम 2019 को मनाते हैं, जिसका उद्देश्य क्या है? 2024 तक हर घर नल कनेक्शन करना। और हर घर जल वाला पहला राज्य कौन सा है? तो आंसर होगा गोवा। अच्छा बताओ, चौबीसों घंटे सातों दिन नल से स्वच्छ जल देने वाला पहला शहर कौन सा बना? तो आंसर होगा उड़ीसा का पुरी। और वाटर प्लस सर्टिफिकेट पाने वाला पहला शहर कौन सा बना? तो आंसर होगा इंदौर। वैसे वर्ल्ड वाटर डे कब मनाते हैं?
22 मार्च को। और जल शक्ति मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत है। बताओ how to prevent the next pandemic नाम की बुक को किसने लिखा है? बिल गेट्स ने लिखा है। अच्छा, आपको याद होगा अभी पाकिस्तान ने, ने अपना दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया है बिल गेट्स को, जिसको कहते हैं हिलाल पाकिस्तान। भारत से ब्रह्मोस खरीदने वाला पहला देश कौन सा है? तो आंसर होगा फिलीपींस, ये आप याद रखना। और ब्रह्मोस से याद आएंगे दो तीन प्रश्न, जैसे कि ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र कहाँ पर है? तो आंसर होगा लखनऊ में। ब्रह्मोस एरोस्पेस के एमडी सीईओ ये कौन बने? अतुल दिनकर राणे। फरवरी 2022 में भारतीय सेना ने किस युद्ध पोत से ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण किया? तो आंसर होगा आईएनएस विशाखापत्तनम। ये एक विध्वंसक जहाज है, यानी कि डेस्ट्रॉयर है। स्मार्ट कार्ड आर्म्स लाइसेंस जारी करने वाली पहली पुलिस कौन सी बनी? तो आंसर होगा दिल्ली पुलिस। अच्छा, भारतीय Railway कहां पर सबसे बड़ी कुश्ती अकादमी स्थापित करेगा? तो याद रखना किशनगंज दिल्ली में। चलिए बताइए, विश्व पेंगोलिन दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 19 फरवरी को, फरवरी के तीसरे शनिवार को मनाते हैं। विश्व मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस कब मनाया जाता है? तो ये भी 19 फरवरी को होता है और इसके बारे में आपको ऑलरेडी फर्स्ट वाली शीट में बता ही चुका हूँ। अगला प्रश्न है, विश्व सामाजिक न्याय दिवस, वर्ल्ड सोशल जस्टिस डे, अभी आपने पढ़ा था 20 फरवरी को। और अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस ये भी आपने पढ़ा है, इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे 21 फरवरी को। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस, इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे 21 फरवरी, ये भी प्रश्न हम पढ़ चुके हैं। क्या बात है, सारे पुराने क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। चलो कुछ नया मैं आपसे यहीं पे पूछता हूँ। भाषा की बात हो रही है ना, तो अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस बताओ कब मनाते हैं? इंटरनेशनल साइन लैंग्वेज डे 23 सितंबर को मनाते हैं। अब बताओ विश्व चिंतन दिवस, वर्ल्ड थिंकिंग डे कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 22 फरवरी को। इसकी थीम थी हमारा विश्व हमारा समान भविष्य, our world our equal future. केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस, सेंट्रल एक्साइज डे कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 24 फरवरी को। वर्ल्ड एनजीओ डे कब मनाते हैं? तो आंसर होगा 27 फरवरी को। नेशनल प्रोटीन डे ये होता है 27 फरवरी को ही, जिसकी थीम है फूड फ्यूचरिज्म। दुर्लभ रोग दिवस कब होता है? रेयर डिजीज डे 28 फरवरी को। इसकी थीम है अपने रंग साझा करें, शेयर your colours. राष्ट्र विज्ञान दिवस ये होता है 28 फरवरी को ही। और क्यों मनाते हैं ये नेशनल साइंस डे? हमारे साइंटिस्ट थे सर सी वी रमन जी, उन्होंने 28 फरवरी 1928 को रमन इफेक्ट की खोज की थी। उसी के उपलक्ष्य में हम 28 फरवरी को ये दिन मनाते हैं। इसके लिए उन्हें फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार भी मिला था। अब हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। चलिए बताइए, तुर्कमेनिस्तान के राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया? तो आंसर होगा सरदार बर्दीमुखामेदोव को। तुर्कमेनिस्तान, इसकी कैपिटल अशगाबात होती है, करेंसी है तुर्कमेनिस्तानी मनत। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड वाटर डे, तो आंसर होगा 22 मार्च को। इसकी थीम है ground water making the invisible visible. और 22 तारीख आ गई भैया, तीन महीने लगातार 22 तारीख वाले दिन आपको याद होने चाहिए। ये तो 22 मार्च हो गया, फिर 22 अप्रैल और 22 मई। 22 अप्रैल को अर्थ डे होता है और 22 मई को बायोडाइवर्सिटी डे होता है, ये याद रखना है आपको। अब बताओ बीएनपी परिबास ओपन टूर्नामेंट 2022 में महिला एकल का खिताब मतलब वुमेन सिंगल टाइटल किसने जीता? ईगा स्वीटेक ने जीता है, जो कि अभी महिलाओं में नंबर वन रैंकिंग पर चल रही है एशले बार्टी के संन्यास लेने के बाद। ईगा स्वीटेक कहाँ से है? पोलैंड से है। एशले बार्टी का नाम भी याद रखना, संन्यास ले लिया इन्होंने तो ऑस्ट्रेलिया की थी ये। बताओ अब उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? पुष्कर सिंह धामी है। भारत और किस देश के बीच में एक संयुक्त अभ्यास है लिमित ये 2022 ये हुआ, सेशल्स के बीच में हुआ था, सेशल्स में ही हुआ था, अभी मार्च की बात है ये। ईस्ट अफ्रीकन कंट्री है ये, इसकी कैपिटल विक्टोरिया है और करेंसी है सेशल्स रुपी और प्रेसिडेंट है वेवल रामकलावन। अब बताओ प्रित्जकर पुरस्कार 2022 जीतने वाले पहले अफ्रीकी कौन बन गए हैं? तो आंसर याद रखना फ्रांसिस केरे है। किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये भी स्टैटिक प्रश्न है। प्रित्जकर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? वास्तुकला, आर्किटेक्चर के क्षेत्र में। और एक और संबंधित प्रश्न याद रखना यहां से कि पहले भारतीय कौन बने थे ये प्रित्जकर पुरस्कार पाने वाले? तो आंसर होगा बालकृष्ण दोषी। बताइए इंडियन सुपर लीग 2021-22 का खिताब किसने जीता? हैदराबाद फुटबॉल क्लब ने केरला ब्लास्टर्स को हरा करके। और अभी आईपीएल 2022 का जो पंद्रहवां सीजन था जो कि भारत में हुआ था उसको किसने जीता? नई नवेली जो टीम थी गुजरात टाइटंस ने जीता है। किसको हरा हरा करके? सबसे पहली विजेता को हरा करके, यानी कि राजस्थान रॉयल्स को। चलिए बताइए किस राज्य में डोल उत्सव या डोल यात्रा त्योहार ये मनाया गया? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल में। ये जो त्योहार है ये भगवान कृष्ण और माता राधा को समर्पित है। विश्व युवा गुणवत्ता रिपोर्ट के अनुसार 2021 में दुनिया का सबसे प्रदूषित देश किसे बताया गया? आईक्यू की रिपोर्ट आई थी ये, उसके अनुसार बात कर रहे हैं। तो देशों के मामले में तो बांग्लादेश टॉप पर था, भारत पांचवें स्थान पे था। और राजधानियों में कैपिटल सिटी में बात करोगे तो दिल्ली सबसे प्रदूषित बताया गया और बांग्लादेश की कैपिटल जो ढाका है वो दूसरे नंबर पे थी। और शहरों की अगर बात करोगे तो राजस्थान का जो भिवाड़ी शहर है वो सबसे प्रदूषित बताया गया। चलिए बताइए भारत और किस देश के बीच में एक एक्सरसाइज है डस्ट लिक, इसका आयोजन किया गया? तो आंसर होगा उज्बेकिस्तान। कहाँ पे हुआ था ये? उज्बेकिस्तान में ही हुआ था, मार्च की ये बात है। उज्बेकिस्तान की कैपिटल होती है ताशकंद, करेंसी है सोम और प्रेसिडेंट हैं शौकत मिर्जियोयेव। बताओ विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा तेईस मार्च को। इंग्लिश में बोलोगे तो वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल डे। अच्छा, वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है।
अब बताओ नाइट फ्रैंक के global house price index Q four दो हज़ार इक्कीस में भारत की रैंक क्या थी? तो 51 थी, इसमें टॉप पे था टर्की। और किस राज्य ने भ्रष्टाचार विरोधी हेल्पलाइन शुरू करने की घोषणा की? तो आंसर होगा पंजाब ने। अच्छा बताइए किस राज्य के नरसिंह पेट्टई नाग स्वरम को जीआई टैग दिया गया? तो आंसर होगा तमिलनाडु। और ये है क्या वैसे? ये एक शास्त्रीय पवन संगीत वाद्य यंत्र है। विश्व की नंबर वन जो अभी तक टेनिस प्लेयर थी एशले बार्टी, उन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी है। वो किस देश की थी? पढ़ चुके हम, ये ऑस्ट्रेलिया की थी। और इनके जाने के बाद अब नंबर वन टेनिस प्लेयर बन गई है इगा स्विटेक, जो कि पोलैंड की है। चलिए आपके लिए एक प्रश्न है कि अभी कौन सा ग्रैंड स्लैम है जो कि इगा स्विटेक ने जीत लिया है? फिर आप बताइए तेरहवां ग्रीन स्टाम्प फोटोग्राफी पुरस्कार किसने जीत लिया? तो आंसर होगा मोहम्मद रजा ने। ये ईरान के हैं, पूरा नाम है मोहम्मद रजा मासूमी, जो कि बिल्कुल मासूम नहीं है, ईरान के हैं ये। किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री जिनका नाम है बाउबे मागा का निधन हो गया, माली के थे ये। 2017 से लेकर 2019 तक ये यहाँ के प्रधानमंत्री थे। आ, माली की कैपिटल बमाको है, करेंसी है सीएफए फ्रैंक। शहीद दिवस कब मनाया जाता है? तो दो बार मनाते हैं, एक तो तेईस मार्च को मनाते हैं, भगत सिंह, सुखदेव जी और राजगुरु जी को फांसी दी गई थी तो उनके याद में मनाते हैं ये तेईस मार्च को, और एक तीस जनवरी को भी मनाते हैं महात्मा गांधी जी की याद में, तो वो दिन भी है। किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे शहाबुद्दीन अहमद जिनका निधन हो गया? ये बांग्लादेश के थे। ये 1996 से लेकर 2001 तक बांग्लादेश के प्रेसिडेंट रहे थे। अब आप बता दो वर्तमान में बांग्लादेश के प्रेसिडेंट कौन है? शेख हसीना वहाँ की प्रधानमंत्री वो तो आप जानते हैं, प्रेसिडेंट बताओ। और उसके बाद अगर सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना, जब तक हम कल के Current affairs को रिवाइज कर लेते हैं। तो चलिए कल के Current affairs को रिवाइज करते हैं। बताइए कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में तेजस्विन शंकर ने कौन सा मेडल जीता? तो आंसर होगा ब्रोंज मेडल। इनका संबंध ऊंची कूद से है, हाई जंप से है, और इनका नाम इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कॉमनवेल्थ गेम्स के इतिहास में हाई जंप में भारत के लिए पदक जीतने वाले ये पहले एथलीट हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स ये कहाँ पे हो रहे हैं? बर्मिंघम यूके में। इसका शुभंकर क्या है? पैरी the bull. और इस बार के कॉमनवेल्थ गेम्स में महिला क्रिकेट को शामिल किया गया, तो उसमें भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान कौन है? हरमनप्रीत कौर है। और इस बार उद्घाटन समारोह में दो ध्वजवाहक थे, दो खिलाड़ी कौन से? हमारी जो शटलर है पीवी सिंधु और जो हमारे भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान है मनप्रीत सिंह। और अगले जो कॉमनवेल्थ गेम्स होंगे 2026 वाले, वो कहाँ पे होंगे? ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में। फिर बताओ भारत ने 10 और आर्द्र भूमियों को रामसर साइट के रूप में शामिल किया, तो अब भारत में कुल कितने रामसर स्थल हो गए हैं? 64 हो गए हैं। ये जो 10 हैं इसमें से 6 तो तमिलनाडु से हैं, एक गोवा से, एक कर्नाटक, एक मध्य प्रदेश और एक उड़ीसा से। रामसर कन्वेंशन कब हुआ था? 2 फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी वन को, आर्द्र भूमि के संरक्षण के लिए। इसलिए तो 2 फरवरी को आप वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाते हो। और ये रामसर शहर है कहाँ पे? ईरान में है। अगला है, भारत के किस जहाज ने फ्रांस के साथ एक समुद्री साझेदारी अभ्यास मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज में हिस्सा लिया, भाग लिया? तो आंसर होगा आईएनएस तरकश ने। 29 से लेके 30 जुलाई तक हुआ था ये। कहाँ पे? अटलांटिक महासागर में। अटलांटिक महासागर से एक प्रश्न आपने पढ़ा था, एस शेप का महासागर कौन सा है? यही है अटलांटिक महासागर। अगला बताओ, इसरो कहाँ से अपने छोटे उपग्रह प्रक्षेपण यान स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल को लॉन्च करेगा? तो आंसर होगा श्रीहरिकोटा, जो है आंध्र प्रदेश में। इसरो के अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ। आंगनबाड़ी बच्चों के लिए अंडा और दूध योजना को किसने किसने शुरू किया? केरल ने। इसका उद्देश्य है बच्चों में पोषण स्तर को सुधारना। इसमें आंगनबाड़ी के कक्षा छठी तक के बच्चों को सप्ताह में दो बार अंडे और दूध दिए जाएंगे। इसी तरह से एक और योजना हमने याद की थी, मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना, जो कि राजस्थान सरकार ने शुरू की। उसमें कक्षा एक से लेकर पांचवीं तक के बच्चों को डेढ़ सौ एम एल और छठी से लेकर आठवीं तक के बच्चों को दो सौ एम एल दूध मिलेगा सप्ताह में दो दिन। अगला है ऑपरेशन मुक्ति अभियान, ये किसने शुरू किया? उत्तराखंड ने, जिसका उद्देश्य क्या है? महिलाओं और बच्चों को भिक्षावृत्ति से बाहर निकालना और बच्चों को शिक्षा से जोड़ना, और बच्चों के माँ बाप और ये महिलाएं हैं जो भिक्षा मांगती हैं उनको रोजगार दिलाने की कोशिश करना। अगला है किसे ऑयल इंडिया का सीएमडी बनाया गया? रंजीत रथ को। भारत और किस देश के बीच में युद्ध अभ्यास नाम का एक सैन्य अभ्यास होगा? अमेरिका। भारत और अमेरिका के बीच में चौदह से लेके इकतीस अक्टूबर तक। ये इसका अठारहवां संस्करण है। कहाँ पे? उत्तराखंड के ओली में। वैसे यूएस के साथ हम वज्र प्रहार नाम की एक्सरसाइज करते हैं, कोप इंडिया नाम की एक्सरसाइज करते हैं और मालाबार नाम का एक्सरसाइज भी करते हैं। मालाबार तो क्वाड देशों के बीच में होता है, जिसमें अमेरिका भी है तो भारत भी है तो जापान भी है तो ऑस्ट्रेलिया भी है। अगला है नॉइज ने किसको अपनी आगामी X fit two series smart watch का एम्बेसडर बनाया? तो आंसर होगा वाणी कपूर को। अभी अगस्त 2022 में जारी फॉर्च्यून ग्लोबल 500 सूची में कितनी भारतीय कंपनियों को शामिल किया गया? तो आंसर होगा नो, सरदार पूरे नो, जिसमें भारत में टॉप पे एलआईसी है और इस लिस्ट में एलआईसी 98 नंबर पर है, रिलायंस 104 नंबर पर है। अच्छा, टॉप पर कौन है? अमेरिका की वॉलमार्ट कंपनी। इसमें रेवेन्यू यानी कि राजस्व के हिसाब से रैंकिंग दी गई है। तो गाइज ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगे तो लाइक करके शेयर ज़रूर करना। आज के लिए काफ़ी है, मिलते हैं कल के वीडियो में। Thank you.